आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, ये है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS TV. मैं हूं आपके साथ श्रद्धा तिवारी। तो आइए देखते हैं आज की कुछ खास खबरें। एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस की ओर। भारत को दोहरा झटका, साउथ अफ्रीका के खिलाफ मिली हार के बाद आईसीसी ने ठोका जुर्माना। टेस्ट में छह साल बाद होगी स्विंग के किंग की वापसी। क्रिकेट से संन्यास के बाद राजनीति के पिच पर उतरे अंबाती रायडू। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। भारत को दोहरा झटका, साउथ अफ्रीका के खिलाफ मिली हार के बाद आईसीसी ने ठोका जुर्माना। साउथ अफ्रीका के खिलाफ सेंचुरियन में मिली करारी हार के बाद आईसीसी ने भारत को दोहरा झटका दिया है। स्लो ओवर रेट के चलते टीम इंडिया पर भारी जुर्माना लगाया गया है। दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ तय समय पर दो ओवर कम फेंकने के कारण रोहित शर्मा की टीम के दो महत्वपूर्ण ICC world test championship point काटे गए हैं। वहीं खिलाड़ियों पर मैच फीस का 10 प्रतिशत जुर्माना भी लगाया गया है। Emirates ICC elite panel of match referee के क्रिस ब्रॉड ने भारत को टारगेट से दो ओवर पीछे रहने के बाद यह सजा दी है। खिलाड़ियों और खिलाड़ी सहायता कर्मियों के लिए आईसीसी आचार संहिता के अनुच्छेद दो दशमलव बाईस के अनुसार जो न्यूनतम ओवर रेट अपराधों से संबंधित है, खिलाड़ियों को दिए गए समय में गेंदबाजी करने में विफल रहने वाले प्रत्येक ओवर के लिए उनकी मैच फीस का पाँच प्रतिशत जुर्माना लगाया जाता है। साउथ अफ्रीका के खिलाफ मिली हार के बाद भारत 16 पॉइंट्स और चवालीस दशमलव चवालीस प्रतिशत अंकों के साथ पांचवें पायदान पर था। हालांकि अब स्लो ओवर रेट के चलते कटे अंकों के बाद भारत ऑस्ट्रेलिया के नीचे छठे पायदान पर पहुंच गया है। भारत के खाते में अड़तीस दशमलव उन्यासी प्रतिशत अंकों के साथ चौदह पॉइंट्स हैं। भारत को साउथ अफ्रीका के खिलाफ सेंचुरियन टेस्ट में पारी और बत्तीस रनों से हार का सामना करना पड़ा। यह टीम इंडिया की साउथ अफ्रीका की सरजमी पर अब तक की सबसे बड़ी हार है। भारत ने पहले बल्लेबाजी करते हुए केएल राहुल के शतक के दम पर 245 रन बोर्ड पर लगाए थे। इस स्कोर के सामने मेजबान टीम ने डीन एल्गर की एक सौ छियासी रनों की पारी के दम पर 408 रन बनाए। भारत दूसरी पारी पे 131 रनों पर ही सिमट गया। विराट कोहली के अलावा सभी बल्लेबाज फेल साबित हुए। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। टेस्ट में छह साल बाद होगी स्विंग के किंग की वापसी। भारतीय टीम के अनुभवी तेज गेंदबाज भुवनेश्वर कुमार छह साल के अंतराल के बाद आखिरकार रेड बॉल के साथ गेंदबाजी करते नजर आने वाले हैं। एक समय भारतीय क्रिकेट में अगली बड़ी चीज के रूप में पहचाने जाने वाले भुवनेश्वर कुमार ने आखिरी बार 2018 में किसी भी प्रकार की रेड बॉल क्रिकेट खेली थी। उनका आखिरी टेस्ट मैच 2018 में दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ था। स्विंग विशेषज्ञ भुवी अगले साल 5 जनवरी से शुरू होने वाली रणजी ट्रॉफी में टीम उत्तर प्रदेश का हिस्सा होंगे। वह केरल के खिलाफ पहला मुकाबला नहीं खेलेंगे, लेकिन बाकी सीजन के लिए उपलब्ध रहेंगे। ऐसे में ये उनके फैंस के लिए एक अच्छी खबर है। बता दें कि भुवी ने सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी और विजय हजारे ट्रॉफी में शानदार प्रदर्शन किया था, जहां उन्होंने क्रमशः 16 और 11 विकेट लिए थे। यूपीसीए की चयन सलाहकार समिति के अध्यक्ष गोपाल शर्मा ने बताया कि भुवनेश्वर कुछ व्यक्तिगत प्रतिबद्धताओं में व्यस्त है और वह दूसरे मुकाबले के लिए भी उपलब्ध रहेंगे। 21 टेस्ट मैचों में भुवनेश्वर कुमार ने 26 की औसत और तिरपन के स्ट्राइक रेट से तिरसठ विकेट लिए। उन्होंने बल्ले से भी अच्छा प्रदर्शन किया और पाँच सौ बावन रन बनाए, जिसमें उनके नाम तीन अर्धशतक शामिल है। फर्स्ट क्लास क्रिकेट में उनके नाम 70 मैचों में 218 विकेट और बल्ले से 2433 रन हैं। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। क्रिकेट से संन्यास के बाद राजनीति के पिच पर उतरे अंबाती रायडू। पूर्व भारतीय क्रिकेटर अंबाती रायडू राजनीतिक मैदान में अपनी किस्मत आजमाने के लिए पूरी तरह तैयार है। वह वाईएसआर कांग्रेस पार्टी में शामिल हो गए। रायडू ने आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री और वाईएसआर कांग्रेस पार्टी प्रमुख जगन मोहन रेड्डी की मौजूदगी में पार्टी की सदस्यता ली। चेन्नई सुपर किंग्स के साथ आईपीएल 2023 की ट्रॉफी जीतने वाले रायडू ने चैंपियन बनने के बाद क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास ले लिया। उन्होंने 2019 में ही अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट को अलविदा कह दिया था। रायडू ने इस साल जून में जगन मोहन रेड्डी से मुलाकात की थी। ऐसे अटकलें हैं कि उन्हें मछलीपट्टनम सीट के मैदान में उतारा जा सकता है। पांच बार आईपीएल ट्रॉफी जीतने वाली टीम के सदस्य रायडू अंबाती को पांच बार आईपीएल ट्रॉफी उठाने का मौका मिला है। वह 2013 में 2015 और 17 में खिताब जीतने वाली मुंबई इंडियंस टीम के सदस्य थे। इसके अलावा 2018-21 में जब चेन्नई सुपर किंग्स की जीत हुई तो वह धोनी के साथ थे। रायडू ने साल 2019 में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की थी। इस समय वह टीम इंडिया का हिस्सा थे और इंग्लैंड में होने वाले वर्ल्ड कप के लिए उनके चुने जाने की संभावना काफी ज्यादा थी। हालांकि चयनकर्ताओं ने उनकी जगह विजय शंकर को मौका दिया। इससे नाराज होकर रायडू ने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास की घोषणा कर दी। बाद में उन्होंने अपना फैसला बदल लिया और, और घरेलू क्रिकेट खेलना शुरू कर दिया। हालांकि इसके बाद उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में वापसी नहीं की। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS news TV app download करें। इंस्टा, हाइक, ट्विटर, कुक, फेसबुक कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, आप इसे लाइव भी देख सकते हैं W W W dot M N S news T V dot com पर। अब वक्त हो चला है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। बने रहिए MNS NEWS TV पर। नमस्कार।
ये है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज।